हेलो एवरीवन, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से ashish gautam के साथ Adda247 हमारे यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। और आज का इंपॉर्टेंट सेशन है वीकली MCQ। इस वीक के हम लोग मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQs का डिस्कशन करेंगे। आप लोगों से गुजारिश रहेगी प्लीज़ इस सेशन को आखिरी तक देखिएगा। बहुत सारे एस्पायरेंट जो मेरे साथ रेगुलर मेरे seven A M current affairs session में जुड़ते हैं उनके लिए बहुत बेनिफिशियल होता है ये session. It is a kind of a revision. Okay, यहाँ से आप लोग ये खुद के लिए जज कर सकते हैं कि आप out of 50, out of 60, out of 70, out of 80 कितने क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर पा रहे हैं बिल्कुल करेक्ट। ओके, अगर आप यहाँ पर करेक्ट करते हैं तो डेफिनेटली मेरे दोस्त एग्जाम में तो आप सुपर करेक्ट करके आएंगे। ओके, सो गाइज जो मेरे साथ रेगुलर नहीं रहते हैं उनसे गुजारिश रही कि कल से रेगुलर रहना स्टार्ट करिए सुबह 7 बजे से। ओके, एक बार फटाफट फटाफट यार सेशन शेयर करना स्टार्ट करेगा। Good afternoon, good afternoon, Radhe Radhe दोस्तों, गुड आफ्टरनून। एक बात समझिएगा, जो मेरे साथ पहली दफा जुड़ने जा रहे हैं, जो फर्स्ट टाइम मेरे साथ क्लास ले रहे हैं मेरे भाई, सबसे इंपॉर्टेंट बात आपको मैं एक चीज बता दूं कि आप लोगों को अगर हमारे किसी भी पेड बैच में एनरोल कराना है, ओके, तो you should have a Adda247 application. आपके पास बेटा Adda247 application होना चाहिए। ओके, Adda247 application पे आप लोग जाएंगे किसी भी पेड बैच लाइक बैंक महापैक या एसएससी महापैक, अड्डा का महापैक या वॉरियर प्रो बैच या किसी भी बैच में आपको एनरोल कराना है तो आपके लिए आप जो डिस्काउंट कोड यूज करेंगे it will be Y168। बेटा चम्मच लिया, मैं चम्मच से पानी पीऊंगा। अरे बड़ा गिलास दे बेटा, ये क्या है? हाँ ठीक है बेटा, you will use code Y168। Okay, Y168 code use करेंगे, आपको 77% डिस्काउंट मिलेगा और एक्स्ट्रा 1% डिस्काउंट, ये 77 नहीं, मैक्सिमम डिस्काउंट जो मिलता है वो 78 है। 78 के लिए आपको एप्लीकेशन पे जाकर जब ये कोड लगाएंगे तो वहां एक ऑप्शन आएगा कॉइन का, तो जब आप कॉइन सेलेक्ट कर लेंगे तो 1% आपको और एडिशनल डिस्काउंट मिलेगा, 78% डिस्काउंट हो जाएगा। आज डबल वैलिडिटी आपकी जितने भी महापैक है उनके ऊपर मिल रही है, चाहे बैंक महापैक हो चाहे बैंक महापैक प्लस हो, आपको डबल वैलिडिटी दोनों पे देखने को मिलेगा। फाइन, क्लियर है मेरे दोस्त? सिक्स मंथ वाला जो बैंक महापैक है आपको आज इस एक्स्ट्रा सिक्स मंथ यानी ट्वेल्व मंथ के साथ मिला। डबल वैलिडिटी का मतलब होता है वैसे छह महीने वैलिडिटी होती है, आज आपको एक्स्ट्रा सिक्स मंथ वैलिडिटी मिलेगी, ट्वेल्व मंथ वैलिडिटी मिल रही है। थ्री वन नाइन जीरो पे करना पड़ेगा when you will use code Y one six eight. लेकिन कहां से यूज करना है? Adda247 application से यूज करना है। ओके, इसके साथ साथ दूसरी चीज और याद रखना, बहुत सारे एस्पायरेंट होंगे जो बिल्कुल बिगिनर होंगे। अब बिल्कुल बिगिनर है, शून्य से शुरुआत करनी है, फाउंडेशन कोर्सेज भी चाहिए, क्रैश कोर्स भी चाहिए, टेस्ट सीरीज, ई बुक्स चाहिए, ये सब कुछ आपको मिलता है। लेकिन चाहिए कितनी सर, हमें तो चौबीस महीने वाला चाहिए, तो बेटा ट्वेंटी फोर मंथ वाला आपको पड़ेगा थ्री नाइन सिक्स जीरो का, जाकर एनरोल करा लीजिएगा, कोड सेम है। बैंक महापैक प्लस उनके लिए है, वैसे इन दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है, बिल्कुल सेम है। बस यहाँ पांच क्लासेस और आपके एग्जाम की कवर होंगी, लाइक आपका सेबी, ठीक है, आरबीआई ग्रेड बी, नाबार्ड।
सिडबी और एसओ। अगर आप इन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तब जाकर बेटा बैंक महापैक प्लस लेना, otherwise it will be more than enough. Code याद रखना वाई वन सिक्स एट, इसमें आपको वॉरियर प्रो बैच भी मिलेगा। अब बढ़ते हैं आज के पहले सवाल की तरफ। पहला और मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल देखते हैं जरा। <clears throat> चलो सर, मई मंथ का क्वेश्चन बैंक दे दीजिए बेटा। मई मंथ का क्वेश्चन बैंक दे दिया मैंने, मई मंथ का क्वेश्चन बैंक प्रोवाइड कर दिया है। Okay, prime minister Narendra Modi inaugurated headquarter of Indian National Space Promotion Authorisation Centre at Bhopal. मतलब असल में हुआ कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भोपाल में भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष संवर्धन प्राधिकरण केंद्र का मुख्यालय का उद्घाटन किया। मतलब इन स्पेस का इन स्पेस का मुख्यालय का उद्घाटन किया भोपाल में। अब सवाल यह कि भोपाल किस शहर में, निम्न में से किस शहर में भोपाल स्थित है? पता ही मेरे भाई, भोपाल किस शहर में स्थित है? तो भोपाल आपका गुजरात के अहमदाबाद में स्थित है मेरे भाई। कहां पर? गुजरात के अहमदाबाद में। Which state has become the first state in, in the country to formally acknowledge the public use of drone? तो कौन सा राज्य ड्रोन के सार्वजनिक उपयोग को औपचारिक रूप से स्वीकार करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है? कौन सा राज्य ड्रोन के सार्वजनिक उपयोग को औपचारिक रूप से स्वीकार करने वाला पहला राज्य बन गया? किसने ड्रोन के यूज को एक्नॉलेज कर दिया फॉर्मली, ओके, पब्लिक यूज को? तो ये हिमाचल प्रदेश है भाई। कौन है? हिमाचल प्रदेश। फिच रेटिंग ने इंडिया की जीडीपी ग्रोथ रेट पहले 8.5% बताई थी, अब वो घटा दी। अब कितनी प्रतिशत यहां पर इंडिया की रेटिंग, इंडिया की जो जीडीपी ग्रोथ रेट है वो आंकी है। मेरी बात को समझिए, अब मैं वर्ड टू वर्ड नहीं पढ़ने वाला यहां पर एक एक चीज शब्दों को बिल्कुल पढ़ूं, आपको खुद ब खुद सबकॉन्शियस माइंड में चलना पड़ेगा। जब फिच रेटिंग ने, ये Current Affairs में हम लोग पढ़ चुके हैं, फिच रेटिंग तुरंत की तुरंत स्ट्राइक करना चाहिए बिना ऑप्शन पड़ेगी इसकी इंडिया की जीडीपी ग्रोथ रेट इसने कितनी प्रोजेक्ट करी है। ठीक है, पहले इसने कहा था एट पॉइंट फाइव परसेंट रहेगी बाईस तेईस में, घटाकर कितने प्रतिशत कर दिए, घटाकर कितने प्रतिशत कर दी मेरे भाई, फटाफट बताइए। बहुत बढ़िया, राइट आंसर बनता है यहां पर सेवन पॉइंट एट परसेंट, सात दशमलव आठ प्रतिशत। अगला सवाल देखना, Members of European Parliament have voted. अभी जो यूरोपियन पार्लियामेंट के मेंबर्स हैं उन्होंने अभी वोट दिया था कि दो हज़ार पैंतीस तक पेट्रोल और डीजल कार है उनके सेल को बिल्कुल प्रतिबंधित कर देंगे। सवाल ये कि who is the president of European Parliament, इसका जवाब देना। Who is the president of European Parliament, European Parliament के प्रेसिडेंट का नाम क्या है? यूरोपियन पार्लियामेंट के प्रेसिडेंट का नाम क्या है? चलो तो बेटा यूरोपियन पार्लियामेंट के प्रेसिडेंट का नाम क्या है? राइट आंसर बनेगा option number one, Roberta Metsola. Okay, अब जरा ऑप्शन देखो, Ursula von der Leyen, Charles Michel, चलो ये तो सभी को पता है क्रिस्टालिना जॉर्जीवा आईएमएफ की मैनेजिंग डायरेक्टर है। ओके, और डेप्यूटी एमडी जो आईएमएफ की है इनका नाम गीता गोपीनाथ, ये डेप्यूटी एमडी हैं, डेप्यूटी एमडी। अब दोस्त यूरोपियन यूनियन में यूरोपियन पार्लियामेंट भी है, यूरोपियन कमीशन भी है। ओके, अब आपको ये बताना है किसके कौन कौन प्रेसिडेंट है। ओके, ये Ursula von der Leyen, Charles Michel, ये आपको होमवर्क दे रहा हूं मैं, ये दोनों ढूंढ के बताइएगा मेरे को ये किसके अध्यक्ष हैं। अगला सवाल देखिएगा, Who has been appointed ambassador of India UK culture platform? किसको भारत ब्रिटेन संस्कृति मंच का कल्चर प्लेटफॉर्म का राजदूत नियुक्त किया गया है? मेरे भाई आंसर है यहां पर A R Rahman. Okay, Who has been appointed ombudsman for MNREGA? जो मनरेगा है Mahatma Gandhi national rural employment guarantee scheme, MNREGA के ओम्बड्समैन कौन बनाए गए भाई? मनरेगा के ओम्बड्समैन बने एनजे ओझा। एनजे ओझा को मनरेगा का ओम्बड्समैन बनाया गया। ओके, मनरेगा का ओम्बड्समैन। अगला सवाल, किनको दोस्त प्रसार भारती का सीईओ का अतिरिक्त कार्य प्रभार दिया गया है? Who has been assigned additional responsibility as a Prasar Bharati CEO? Prasar Bharati के सीईओ कौन बने हैं? ठीक है, प्रसार भारती के सीईओ कौन बने बेटा? ये हैं आपके मयंक कुमार अग्रवाल। ओके, मयंक कुमार अग्रवाल को प्रसार भारती का सीईओ बनाया गया है। अगला, एम के स्टालिन तमिलनाडु के मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने फोर्टी फोर्थ जो चेस ओलंपियाड है, ओके, फोर्टी फोर्थ जो चेस ओलंपियाड जिसे चेन्नई होस्ट करने जा रहा है, इंडिया होस्ट करने जा रहा है, इसका लोगो और मैस्कॉट लॉन्च किया था। सवाल मेरा यहीं पर है कि चलो ममल्लापुरम में आयोजित होगा, what is the name of mascot? What is the name of mascot? Mascot का नेम क्या है? बिंग डुएन डुएन, थाम्बी, फीफी, बोरे एंड रुमदोल, आइबा, ये तो सब कहीं ना कहीं मेरे दोस्त ये सब के सब मैस्कॉट है किसी ना किसी स्पोर्ट्स इवेंट के। ओके, यहां राइट आंसर बनता है थाम्बी, जिसका तमिल में अर्थ होता है मेरे दोस्त यंगर ब्रदर। ओके, थाम्बी, थाम्बी शब्द याद रखना, थाम्बी ये फोर्टी फोर्थ चेस ओलंपियाड का क्या है? मैस्कॉट है। ओके, शुभंकर है। Which state government launch Yantra Seva scheme? किस स्टेट गवर्नमेंट ने यंत्र सेवा योजना लॉन्च करी है to overcome the shortage of farming machinery to the farmers? किसानों को कृषि मशीनरी की कमी को दूर करने के लिए किस राज्य सरकार ने यंत्र सेवा योजना शुरू करी है? तो यंत्र सेवा योजना बेटा आंध्र प्रदेश के द्वारा शुरू की गई है। आंध्र प्रदेश ने यंत्र सेवा योजना शुरू करी है। ओके, यंत्र सेवा योजना। अगला सवाल, एसबीआई फाउंडेशन ने अप स्कूल करके एक प्रोग्राम लॉन्च किया है। उस प्रोग्राम में होगा क्या, क्लास एक से लेकर दसवीं तक के जो बच्चे हैं, क्लास फर्स्ट से लेकर क्लास टेन तक के जो स्टूडेंट हैं, उनके लिए एक डिजिटल लर्निंग प्रोग्राम है ये अप स्कूल। ओके, अब सवाल यहां पर यह है कि जो एसबीआई फाउंडेशन ने अप स्कूल एक डिजिटल लर्निंग प्रोग्राम लॉन्च किया है, ये किस इंस्टीट्यूट के साथ मिलकर शुरू किया, किस इंस्टीट्यूट के साथ? दोस्तों अभी तक जिस भी बच्चे ने वॉरियर प्रो में एडमिशन नहीं लिया है, ये बहुत बड़ी चूक कर रहे हो आप लोग। आप जाकर वॉरियर प्रो में एडमिशन ले लीजिए। मेरी इसमें तीन क्लासेस हो चुकी हैं, तीन classes, Indian banking system, Indian banking system और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया मैंने पढ़ा दिया। चौथी क्लास कल होने वाली मंडे को। ओके, अब मंडे ऑनवर्ड्स हमारी जो क्लासेस चलेंगी एमडब्ल्यूएफ में चलेंगी, Monday Wednesday Friday, Monday Wednesday Friday. Okay, दस बजे से साढ़े ग्यारह बजे तक क्लास होगी। जाकर इस बैच में एनरोल करा लीजिए, जिनका टारगेट हर हालत में दो में एग्जाम क्रैक करना है और जनरल अवेयरनेस में मैक्सिमम स्कोर गेन करना है, financial awareness, current affair, static सभी में, उनके पास वॉरियर प्रो होना बहुत जरूरी है। ये बैंक महापैक का भी पार्ट है, बैंक महापैक प्लस का भी पार्ट है और ये अड्डा के महापैक का भी पार्ट है। ओके, इसके लिए भी आपको सेम कोड यूज करना है वाई वन सिक्स एट। बारह महीने वैलिडिटी के साथ आपको ये मिल रहा है वन फोर नाइन सिक्स में एप्लीकेशन से। जाकर एनरोल करा लीजिएगा मेरे भाई आज ही जाकर। ओके, जिससे कि आपकी आज तीन क्लासेस कंप्लीट हो जाएंगी। कल जब आप पढ़ेंगे तो कल आपकी चौथी क्लास बिल्कुल आपको अलाइन मिलेगी प्रॉपर। यहां पर राइट आंसर बनता है खान अकेडमी के साथ ही कोलैबोरेशन रहा था। किसके साथ? खान अकेडमी के साथ। Next, in context of world investment report निम्न में से कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है? बताइए मेरे भाई, निम्न में से कौन सा statement true in context of world investment report? असल में है क्या कि जो वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट है हर साल अंकटाड जारी करता है। It is United Nation Conference on Trade and Development. Okay, United Nation Conference on Trade and Development हर साल वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट जारी करता है। वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट आती है इस कॉन्टेक्स्ट में कि भारत में या देश में जितने भी देश हैं उनमें एफडीआई कितना आया है। तो अंकटाड के अनुसार इंडिया में जो एफडीआई आया है उस मामले में भारत वैश्विक स्तर में सातवें नंबर पे है। ध्यान से सुनिएगा, मैं रेमिटेंस की बात नहीं कर रहा हूं, रेमिटेंस के मामले में भारत शीर्ष नंबर पर रहता है। ठीक है, एफडीआई के मामले में भारत सातवें नंबर पे है। एफडीआई जो 2020 में आई थी वो रही थी 64 billion US dollar. Okay, 64 billion US dollar. और एफडीआई जो 2021 में आई है वो 45 बिलियन यूएस डॉलर रही है। फाइन। और इसी के साथ भारत की जो रैंकिंग है वो भारत सातवें नंबर पर रहा है टॉप टेन कंट्रीज में, जबकि शीर्ष नंबर पे यूनाइटेड स्टेट था 367 बिलियन एफडीआई के साथ, डॉलर एफडीआई के साथ। ओके, इसके बाद फिर China 181 billion US dollar, Hong Kong 141 billion US dollar, ये दूसरे और तीसरे नंबर पे बने। तो पहला, दूसरा, तीसरा यूएस, चाइना और हांगकांग के पास है, भारत सातवें नंबर पे है। ओके, अंकटाड ने रिपोर्ट को जारी किया गया था, रिपोर्ट का नाम है world investment report. World investment report, all are true. Okay, अगला सवाल, India will host special ASEAN India foreign minister meeting. तो 16 और 17 जून को Bharat special ASEAN India foreign minister meeting रहेगी, उसको मेरे दोस्त होस्ट करेगा, अपनी तरफ से जयशंकर साहब पार्टिसिपेट करेंगे। सवाल यहां पर यह है कि ये जो मीटिंग होने वाली है, या जो, जो special ASEAN India foreign minister meeting किस किस लिए हो रही है? असल में इंडिया आसियान डायलॉग रिलेशन का एनिवर्सरी मनाई जा रही है। हर साल भाई एनिवर्सरी किसी ना किसी की मनाई जाती है, तो इस बार इंडिया आसियान डायलॉग रिलेशन की एनिवर्सरी मनाई जा रही है। मेरा वही सवाल है, कौन सी एनिवर्सरी मनाई जा रही है? ठीक है, दूसरा यहां पर देखिएगा कि जो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है आसियान के साथ, उसकी भी इस साल दसवीं एनिवर्सरी है। ओके, और दूसरा यहां पर इंडिया आसियान डायलॉग रिलेशन की भी एनिवर्सरी है। कौन सी एनिवर्सरी, ये सवाल है मेरे भाई, बताइए, इसका आंसर दीजिएगा फटाफट, इसका आंसर दीजिए।
आंसर बनेगा बेटा तीसवीं। Okay, next, Reserve Bank of India ने अभी 27.50 लाख की पेनल्टी लगाई है किसी एक बैंक के ऊपर। असल में आरबीआई के दिशा निर्देश हैं, जो भी रूल्स एंड रेगुलेशन है उनको सभी बैंक को फॉलो करना है। तो जो एक्सटर्नल बेंचमार्क बेस्ड लेंडिंग है, ओके, तो आरबीआई ने जो एक्सटर्नल बेंचमार्क बेस्ड लेंडिंग के ऊपर जो अपने डायरेक्शन दे रखे हैं, रूल्स बना रखे हैं, दिशा निर्देश बना रखे हैं, उसके लिए आरबीआई ने पेनल्टी लगा दी है। क्यों पेनल्टी लगाई कि भाई ये मेरे दिशा निर्देश है, इसे नहीं मानोगे तो तुम्हारे ऊपर पेनल्टी लगाई जाएगी। साढ़े सत्ताईस लाख रुपए की पेनल्टी लगा दी पंजाब एंड सिंध बैंक के ऊपर, ठीक है। नेक्स्ट भाई, किस स्टेट ने अभी यहां पर बैको फेस्टिवल सेलिब्रेट किया? बैको महोत्सव किस राज्य का त्योहार रहा था? बैको महोत्सव किस राज्य का फेस्टिवल रहा था? तो बड़े असम स्टेट का फेस्टिवल रहा था। ओके, असम ने बैको, असम में बिहू फेस्टिवल भी एक सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है भाई, डन। अगला सवाल देखिएगा, पढ़िएगा जरा इसको। Who has been appointed director of Asia Pacific Department of IMF? IMF का जो एशिया पैसिफिक डिपार्टमेंट है उसके डायरेक्टर कौन बनाए गए हैं? आईएमएफ के एशिया पैसिफिक डिपार्टमेंट के डायरेक्टर कौन बने हैं? दोस्त इनका नाम बनता है कृष्ण श्रीनिवासन। ओके, कृष्ण श्रीनिवासन, डन। अगला सवाल, तारा मूर है, इनको अभी सस्पेंड कर दिया गया। असल में तारा मूर किस देश से है ये सवाल पूछा गया है। ये एक स्पोर्ट्स पर्सन है, सीधी सी बात है, कोई भी स्पोर्ट्स पर्सन है कोई भी ऐसा सब्सटेंस नहीं ले सकते, ठीक है, जिसके लिए क्लियरली मना कर रखा है, ठीक है। अब चाहे कोई वैश्विक स्तर पर बाडा मना करता है, वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी, अलग अलग और भी संस्थाएं हैं, ठीक है। तो असल में हुआ क्या, परीक्षण जब भी किया गया उसकी टेस्टिंग की गई इनकी, तो ये पता चला कि एंटी डोपिंग जो रूल के हिसाब से कि इन्होंने कुछ ऐसा सब्सटेंस इंटेक किया जो कि बैंड है। अब पॉजिटिव आने की वजह से इनके ऊपर प्रोविजनली इनको सस्पेंड कर दिया गया है, ठीक है, अस्थायी तौर पर। अब सवाल यह कि ये किस देश से हैं, तो दोस्त ब्रिटेन से हैं। ओके, किस देश से मेरे भाई? ब्रिटेन से। फाइन, अगला सवाल देखना, अवनी लेखारा ने पैराशूटिंग वर्ल्ड कप में इतिहास रच दिया। इतिहास कैसे रच दिया? उनका जो स्कोर रहा था शूटिंग में वो 250.6 स्कोर रहा था। तो 250 पॉइंट स्कोर के साथ women 10 metre air rifle event में अवनी लेखारा ने भारत के लिए गोल्ड मेडल जीता है। ये जो गोल्ड मेडल जीता था उन्होंने पैराशूटिंग वर्ल्ड कप में जीता था, जो कि फ्रांस में रहा था, फ्रांस के भी चैटो रॉयक्स में, कहां पर? चैटो रॉयक्स में आयोजित किया गया था। अवनी लेखारा किस स्टेट से, ये सवाल है भाई। Avani Lekhara is from which state? Avani Lekhara is from Rajasthan. Okay, ये राजस्थान से। नेक्स्ट यार, Who become the first Indian to recognized to be recognized by United Nations Global Compact as a global SDG pioneer? मैं हर दिन बोलता हूं आपको, आपको 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल याद होने चाहिए। जो 17 एसडीजी हैं वो आपको रटे हुए होने चाहिए। पहला किससे रिलेटेड, दूसरा किससे रिलेटेड, तीसरा किससे रिलेटेड, ये सारे।
अब है क्या कि दोस्त जो भी व्यक्ति सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल अचीव करवाने की दिशा में बेहतरीन काम करता है उसको रिकॉग्नाइज किया जाता है as a global sustainable development goal pioneer. तो यूनाइटेड नेशन ग्लोबल कॉम्पैक्ट ने ग्लोबल एसडीजी पायनियर के तौर पर किसको रिकॉग्नाइज किया है? Ramakrishna Mukkavilli. Okay, Ramakrishna Mukkavilli. I hope यार गाइस क्लियर, रामकृष्ण मुक्काविल्ली। नेक्स्ट देखना, इंडियन क्रिकेट स्टार विराट कोहली। अब देखो यार, हर कोई चाहता है कि उसके फॉलोअर्स ज़्यादा रहें। भाई विराट कोहली के भी इंस्टाग्राम पर फॉलोअर्स बढ़िया है, 200 मिलियन फॉलोअर्स हो चुके हैं और ये तीसरे स्पोर्ट्स पर्सन है, ठीक है। देखो यार, फॉलो करने से होता है क्या, इंसान का पता चलता है कि वो इंसान किस तरीके की चीज़ है। अब जैसे कि मोदी जी, मोदी जी को भी बहुत लोग फॉलो करते हैं, ठीक है, बहुत लोग विराट कोहली को फॉलो करते हैं, बहुत लोग मेरे भाई ओबामा को फॉलो करते हैं। क्यों फॉलो करते हैं? इसलिए कि उनके विचारों के बारे में पता चले, ठीक है, उनके थॉट के बारे में पता चले, जिसको हम लोग आइडल मानते हैं उनके थॉट के बारे में पता चले। असल में यही मतलब होता है चीज़ों को जानना। हम लोग फॉलो करने का मतलब, या मैं भी बहुत सारे लोगों को फॉलो करता हूँ, उसका फ़ायदा ये कि पता चलता रहता है कि वो किन किन चीज़ों को किन किन एक्टिविटीज़ में इंडल्ज रहते हैं, और कुछ ऐसी भी चीज़ें हो सकती है जो हमारे लिए बहुत फ़ायदेमंद रहे, तो भाई फॉलो तो करते रहना चाहिए, ठीक है। तो विराट कोहली के भी 200 मिलियन से ज़्यादा फॉलोअर हो चुके हैं और 200 मिलियन से ज़्यादा फॉलोअर होने वाले तीसरे स्पोर्ट्स पर्सन है ये। पहले नंबर पे जो है वो क्रिस्टियानो रोनाल्डो है, दूसरे नंबर पे लियोनेल मेसी है। सवाल यही है मेरा कि पहले नंबर पे कौन है, तो दोस्त आंसर है क्रिस्टियानो रोनाल्डो। ये दोस्त 451 मिलियन फॉलोअर के साथ पहले नंबर पे, लियोनेल मेसी 334 मिलियन फॉलोअर्स के साथ दूसरे नंबर पे, तीसरे नंबर पे विराट कोहली आ गए हैं और इंडिया में टॉप पर हो गई है। फाइन, डन मेरे दोस्त, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। Who launch SBM Saathi Utsav initiative which aims to support small businesses by helping them to adopt digital medium. तो किसने एसबीएम साथी उत्सव एक पहल शुरू की जिसका उद्देश्य छोटे व्यवसायों को डिजिटल माध्यमों को अपनाने में मदद करना है? तो दोस्त इट इज व्हाट्सएप. व्हाट्सएप के द्वारा एसबीएम साथी उत्सव इनिशिएटिव शुरू किया गया। एसबीएम साथी उत्सव इनिशिएटिव। आईआईएससी बेंगलुरु अभी हाल फिलहाल क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग रही थी, तो क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में जो आईआईएससी बेंगलोर है ये बेस्ट हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन रहा है। ओके, कुल मिलाकर ये इंडिया में बेस्ट हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन था। ग्लोबली बात करते हैं तो इसकी रैंकिंग 155 है, 155वें नंबर पे 155th पोजीशन पे है। मेरा सवाल है कि which is world top university, विश्व की सबसे शीर्ष विश्वविद्यालय कौन सा है? विश्व का शीर्ष विश्वविद्यालय कौन सा, बताइए मेरे भाई। दोस्तों एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए जिन भी बच्चों ने अभी तक सेशन को शेयर नहीं किया है। अगर आप लोगों के पास सोर्सेज हैं, अगर आप कर सकते हो तो प्लीज़ यार कोशिश करना शेयर करने का। ओके।
चलिए बढ़ते हैं आगे। यहाँ राइट आंसर बनता है एमआईटी। इसमें देखो तीनों ही यहाँ पर लिखे हुए हैं ना, पहले दूसरे तीसरे पर है, ठीक है। एमआईटी पहले पे, यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज दूसरे पे, स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी तीसरे पे रहा है। नेक्स्ट भाई, who has launch India's first crypto rupee index CRE eight? Bharat का पहला क्रिप्टो रुपया सूचकांक CRE eight किसने लॉन्च किया है? ये इंडेक्स किसके द्वारा लॉन्च किया गया भाई बताइए? C R E eight, C R E eight ये इंडेक्स किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? बहुत बढ़िया, राइट आंसर बनता है बेटा coin switch, okay, coin switch के द्वारा। Next, in 2022 environment performance index an analysis by Yale and Columbia University researchers, India 180 countries में सबसे आखिरी रहा है। आउट ऑफ 180 कंट्री इंडिया बिल्कुल आखिरी में रहा है येल एंड कोलंबिया यूनिवर्सिटी के रिसर्चर्स के द्वारा तैयार किए गए एनवायरमेंट परफॉर्मेंस इंडेक्स में। विच कंट्री हैज टॉप्ड? बेटा डेनमार्क ने इसको टॉप किया। किसने टॉप किया? डेनमार्क ने इसको टॉप किया। सेबी मार्केट रेगुलेटर है, इसने अभी अपना जो म्यूचुअल फंड एडवाइजरी कमेटी इसको रिवैम्प किया था। इनकी जो म्यूचुअल फंड एडवाइजरी सलाहकार समिति है, इसकी अध्यक्षता कौन करेगा? इसकी अध्यक्षता कौन करेगा? इसकी अध्यक्षता की जाएगी उषा थोरात के द्वारा। Which state government has launched beach vigil application for holistic management of beaches? समुद्र तटों के समग्र प्रबंधन के लिए किस राज्य सरकार ने एक बीच विजिल एप्लीकेशन को लॉन्च किया बताइए? बीच विजिल एप्लीकेशन किस स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा शुरू किया गया है? भैया आंसर बनता है गोवा, ठीक है, गोवा। नेक्स्ट, इंडिया ने पोलैंड को हराकर एफआईएच हॉकी 5S championship अपने नाम करी। एफआईएच हॉकी 5S जो चैंपियनशिप है ये किस देश में आयोजित की गई थी? स्विट्जरलैंड के लॉजन में, ओके, स्विट्जरलैंड के लॉजन में इसको आयोजित किया गया था। Next, with which country India ने किस देश के साथ एक मिलिट्री लॉजिस्टिक सपोर्ट एग्रीमेंट किया? बस इतना याद रखो, मिलिट्री लॉजिस्टिक सपोर्ट एग्रीमेंट भारत ने किस देश के साथ किया? मिलिट्री लॉजिस्टिक सपोर्ट एग्रीमेंट या सपोर्ट पैक्ट भारत ने किस देश के साथ किया है? वियतनाम के साथ। किसके साथ भाई? वियतनाम के साथ। नेक्स्ट, अब एक मिनट का समय लूंगा बस, प्लीज तसल्ली करिएगा, फिर मैं सवालों पे आता हूं, ओके, पेशेंस रखना थोड़ा सा। जो मेरे साथ पहली दफा जुड़े, जो रेगुलर है, उनको पता है कि कितना इंपॉर्टेंट है ये वॉरियर प्रो बैच, ओके। इस वॉरियर प्रो बैच में मैं आपको एक बैच नहीं दे रहा हूं, सबसे इंपॉर्टेंट बात है भाई, चार बैचेस दे रहा हूं। चार बैचेस में वॉरियर 3.0 आपको मिल रहा है फॉर फाइनेंशियल अवेयरनेस, ओके। इसकी क्लासेस जो चलती है वो सुबह 10 बजे से 11:30 बजे तक, ये सारी क्लासेस पेड है बेटा। ये वॉरियर प्रो बैच एक पेड बैच है, इसकी क्लासेस आपको सवा घंटे की लमसम मिलेगी, ओके। और ये आपकी क्लास मंडे, वेंसडे और फ्राइडे रहेगी। कंप्लीट फाइनेंशियल अवेयरनेस इसमें करा रहा हूँ, जो आपके मेंस में बहुत इंपॉर्टेंट है, topic wise, monetary policy, budget, inflation, money market, capital market.
मंथली Current Affairs की लाइव क्लासेस आपको यहां पर देखने को मिलेंगी। यहां पर मैं अप्रैल महीना कंप्लीट करा चुका हूं, मई मंथ आपका शुरू किया जाएगा। ओके, मई मंथ की आपको क्लासेस मिलेंगी। इसके बाद बेटा Current Affairs MCQ की क्लासेस आपको जनवरी की चार क्लासेस मिल चुकी हैं, फरवरी की क्लासेस आपको दो मिल जाएंगी मंडे तक। ओके, मंडे इवनिंग तक आपको दो क्लासेस मिल जाएंगी इसकी, क्योंकि ये एमसीक्यू रिकॉर्डेड मोड में मैं प्रोवाइड कर रहा हूं आपको। स्टैटिक जीके बैच आगे मिलेगा। अभी आपको दो बैचेस आपको बेटा तीन बैचेस आपको करंट में मिल रहे हैं। इसके तहत एक वॉरियर 3.0 और दूसरा current affairs live batch monthly और तीसरा बेटा एमसीक्यू बैच। ओके, जाकर इसमें एनरोल कराने के लिए करना क्या है, Adda247 एप्लीकेशन पे जाना है, Y168 code लगाइएगा, 78% डिस्काउंट एप्लीकेशन से मिलेगा। कोड का 77, 1% कॉइन का। ये बैच पड़ेगा आपको 1496 का। इसकी वैलिडिटी बेटा 12 महीने मैंने रखी, 12 मंथ इसकी वैलिडिटी रखी है। ठीक है, तो 1496 नॉमिनल अमाउंट है, इसमें आपको 12 महीने वैलिडिटी मिल रही है, अदरवाइज 6 मंथ वैलिडिटी मिलती है हर एक बैच में। एक लौता बैच इसमें मैं 12 महीने Current Affairs कवर कर रहा हूँ, इसलिए मैंने 12 महीने की वैलिडिटी आपको प्रोवाइड कर दी है। It is also part of bank Mahapack, Mahapack plus and Adda का महापैक, ये तीनों का पार्ट है। बैंक महापैक का भी, महापैक प्लस का भी, अड्डा का महापैक पे भी। इन चारों पर बेटा आपको डबल वैलिडिटी भी मिल रही है। डबल वैलिडिटी यानी 6 मंथ वाला 12 मंथ के साथ मिल रहा है, तो जाकर एनरोल करा सकते हैं। इसमें आपको जितने भी फाउंडेशन बैचेस हमारे वो भी मिल रहे हैं, आरआरबी पीओ क्लर्क का बैच भी मिल रहा है, सारे बैचेस आपके दोस्त इस बैंक महापैक का पार्ट है। तो आज रात तक डबल वैलिडिटी एंड हो जाएगा, जाकर एनरोल करा लीजिएगा, कोड यूज कर लेना Y168। Okay, अब बढ़ते अगले सवाल की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है ये रहा, World brain tumour day is observed on which day? World brain tumour day किस दिन मनाया जाता है? वर्ल्ड ब्रेन ट्यूमर डे किस दिन मनाया जाता है? विश्व ब्रेन ट्यूमर दिवस, world brain tumour day. Right answer बनेगा मेरे भाई एट्थ ऑफ June को। Okay, world brain tumour day ये कब मनाते हैं? 8 June को। Next, which bank partnered with Mobi Safar services to provide banking services across India? Bharat भर में बैंकिंग सेवाएं प्रदान करने के लिए किस बैंक ने मोबी सफर सर्विसेज के साथ भागीदारी की है? तो मोबी सफर सर्विसेज के साथ भागीदारी की है यहां पर सूर्योदय स्मॉल फाइनेंस बैंक ने। Okay, Suryoday small finance bank की भागीदारी रही है। ओईसीडी ने इंडिया की जीडीपी ग्रोथ रेट 22-23 फाइनेंशियल ईयर के लिए कितनी प्रोजेक्ट करी है? आर्थिक सहयोग विकास संगठन ने वित्तीय वर्ष 2023 के लिए भारत की जीडीपी वृद्धि दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? 6.9%, 6.9%, 6.9%। डीआरडीओ ने अभी जो एक टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट फंड है डिफेंस मिनिस्ट्री का, उसमें पर प्रोजेक्ट 10 करोड़ रुपए की जो फाइनेंसिंग थी उसको बढ़ाकर कितना कर दिया है? Defence minister Rajnath Singh approved increasing financing under the technology development fund यानी कि TDF of defence ministry from 10 crore per project to what? 10 crore पर प्रोजेक्ट से बढ़ाकर कितना कर दिया है? तो दोस्त आंसर बनता है यहां पर 50 करोड़ कर दिया, 50 करोड़। मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने अपनी जो मीटिंग रही थी 8 June 2022 को, उसमें डिसाइड किया है कि लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी के तहत रेपो रेट को हम 50 बेसिस पॉइंट बढ़ाएंगे। अब रेपो रेट को 50 बेसिस पॉइंट बढ़ा दिया, इसका मतलब ये जानना जरूरी है, या तो ये पता हो कितना हो गया है, या तो ये पता हो कि इससे पहले कितना था, तो हमारा आंसर टिक हो जाएगा। इससे पहले 4.4% था, अब 50 बेसिस पॉइंट बढ़ाने का मतलब है 4.9%। ओके, तो now what is repo rate? Policy repo rate 4.9%, CRR 5%, SDF 4.65% and bank rate marginal standing facility 5.15% and reverse repo rate 3.35%, तीन दशमलव तीन पांच प्रतिशत। मारुति सुजुकी इंडिया ने 20 मेगावाट का सोलर कारपोर्ट स्थापित किया है किस साइट पर अपने, या किस शहर में मारुति सुजुकी इंडिया ने 20 मेगावाट का एक सोलर कारपोर्ट स्थापित किया है? तो दोस्त ये हरियाणा का मानेश्वर, ओके, हरियाणा का Manesar. Former captain of Indian women cricket team Mithali Raj ने अनाउंस किया retirement from all forms of international cricket. She is from which state? मैं भारतीय महिला क्रिकेट टीम की पूर्व कप्तान मिताली राज ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास की घोषणा की है। वह किस राज्य से हैं? राजस्थान राज्य से हैं। इन कॉन्टेक्स्ट ऑफ बिटमिनस, अब ये बिटमिनस क्या होता है? बिटमिनस मेरा भाई एक कोयले का एक प्रकार है, ध्यान से सुनिएगा। अभी national highway authority of India ने एक रोड बनाया और वो रोड बनाने की वजह से वो Guinness book of world record में आ गया। वो जो रोड बनाया गया तो कोयले का एक प्रकार है bituminous, okay, bituminous concrete road, okay. तो ध्यान से सुनिएगा, in context of construction of bituminous concrete on the section of NH 53, तो जो NH 53 है उसका एक सेक्शन बनाया गया, उस वजह से यहां पर ये Guinness book of world record बना। क्या है जरा समझना। NHAI national highway authority of India ने अभी एक आउटस्टैंडिंग गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। उसने NH 53 पर अमरावती और अकोला के बीच में एक रोड कंस्ट्रक्ट किया था। ये रोड मात्र 105 घंटे 33 मिनट में बना दिया गया। 105 घंटे, एक लगभग हम बोले 5 दिन से कम में भी मेरे भाई, चौबीस पंजे एक सौ बीस, ओके, तो एक सौ मतलब 5 दिन से कम के भीतर ही ये एक रोड कंस्ट्रक्ट हो गया है। इसी वजह से ये यहां पर न्यूज में रहा है, ओके। तो further the entire process of construction of this road took 800 employ of NHAI, 720 people जो रहे थे वो प्राइवेट कंपनी से रहे थे। I hope यार गाइस क्लियर होगा, पूरा का पूरा न्यूज हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट बनेगा ये, ठीक है। क्लियर है सभी के? All are true, all are true, मतलब सभी के सभी यहां पर सत्य हैं, ठीक है, done. Next, revitalisation collective action for the ocean is the theme of world ocean day. ये किस दिन मनाए जाते हैं? It is observed on which day? ये किस दिन मनाते हैं? तो एट्थ ऑफ जून को मनाते हैं। Revitalisation collective action for the ocean विश्व महासागर दिवस का विषय है, ये 8 जून को मनाया जाता है। वर्ल्ड बैंक ने इंडिया की जीडीपी ग्रोथ रेट 22-23 के लिए कितनी प्रोजेक्ट करी है? बी रॉन्ग है क्यों भैया? बी रॉन्ग क्यों है? कुछ गड़बड़ है यार। एन एच फिफ्टी थ्री है थर्टी फाइव, ये मैं देख लूंगा जरा, ठीक है, इस वाले को मैं देख लूंगा, ठीक है, पीडीएफ में देख लूंगा। बाकी ये समझ लो कि गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड क्यों बनाया गया, क्योंकि इन्होंने 5 दिन के भीतर ही मेरे भाई इस रिकॉर्ड को ब्रेक कर दिया है, ठीक है।
आठ जून यहाँ पर हो गया। यहाँ पर जो जीडीपी ग्रोथ रेट वो 7.5 परसेंट है, ठीक है, सात दशमलव पांच प्रतिशत है, 7.5 percent. World Bank lowered India's forecast to 7.5 percent for the current financial year बाईस तेईस। Who took charge as the new MD of State Bank of India? किसने भारतीय स्टेट बैंक के नए प्रबंध निदेशक के रूप में कार्यभार संभाला है? तो नए प्रबंध निदेशक के रूप में आलोक कुमार चौधरी ने कार्यभार संभाला। आलोक कुमार चौधरी एसबीआई के नए एमडी बनाए गए हैं। इंटरनेशनल एल्यूमिनियम इंस्टीट्यूट ने किनको अपना चेयरमैन नियुक्त किया जिन्होंने बेन कार्स को रिप्लेस किया है, सक्सीड किया है? तो बेन कहार्स का स्थान, बेन कहार्स के स्थान पर किसको नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया इंटरनेशनल एल्यूमिनियम इंस्टीट्यूट का? तो ये Satish Pai, okay, Satish Pai. Biotech startup innovation towards Atmanirbhar Bharat, it is a theme of biotech startup expo 2022। असल में जो बायोटेक स्टार्टअप एक्सपो 2022 रही थी इसको प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा इनॉग्रेट किया गया था और इसका विषय रहा था biotech startup innovation towards Atmanirbhar Bharat. It was held in which city? इसे किस शहर में आयोजित किया गया था? इसे दोस्त नई दिल्ली में आयोजित किया गया था। एक मल्टीनेशनल पीस कीपिंग एक्सरसाइज है जिसमें 16 देशों ने पार्टिसिपेट किया था जो कि मंगोलिया में रही थी। उस एक्सरसाइज का नाम क्या है? 16 देशों के सैन्य टुकड़ियों की भागीदारी वाली एक बहुराष्ट्रीय शांति अभ्यास एक्स खान, ओके यार हिंदी में नाम आ गया, चलो ठीक है, इसका नाम है बेटा खान क्वेस्ट। ओके, इस एक्सरसाइज का नाम क्या? खान क्वेस्ट, ये नाम याद रखना, Khan quest. Dutch documentary film, इसका नाम है turn your body to the sun. Okay, turn your body to the sun, इसने गोल्डन कॉन्च अवार्ड जीता है। अभी हाल फिलहाल जो मुंबई इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल 2022 रहा था उसमें बेस्ट डॉक्यूमेंट्री फिल्म के लिए golden conch award turn your body to the sun इस डच डॉक्यूमेंट्री फिल्म के द्वारा जीता गया। इस मूवी के डायरेक्टर का नाम क्या है? इसके डायरेक्टर का नाम है Alien van der Horst. Okay, Alien van der Horst, ये नाम याद रखना, Alien van der Horst. World food safety day किस दिन मनाया जाता है? प्रत्येक वर्ष सात जून को, सेवेंथ ऑफ जून को वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे मनाते हैं। World food safety day. Home minister Amit Shah ने नेशनल ट्राइबल रिसर्च इंस्टीट्यूट किस शहर में इनॉग्रेट किया? गृह मंत्री अमित शाह ने किस शहर में राष्ट्रीय जनजातीय अनुसंधान संस्थान का उद्घाटन किया है? दोस्त इसे नई दिल्ली में इसका उद्घाटन किया गया था, न्यू दिल्ली में। फिफ्थ जून को हर साल वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे सेलिब्रेट किया जाता है। इस वर्ष का विषय क्या रहा था? तो पर्यावरण के मुद्दों पर मुद्दों पर जागरूकता बढ़ाने के उद्देश्य से हर साल पांच जून को विश्व पर्यावरण दिवस के रूप में मनाया जाता है। विषय क्या है? ओनली वन अर्थ। इसका विषय बेटा ओनली वन अर्थ, ठीक है, only one earth. World environment day 2022 को किसके द्वारा होस्ट किया गया है? इसको होस्ट किया था स्वीडन ने। Okay, it is hosted by. तो विश्व पर्यावरण दिवस 2022 की किस देश के द्वारा आयोजित किया गया? Sweden, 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 Sweden. एक ज्वाइंट मिलिट्री ट्रेनिंग एक्सरसाइज को भी इंडिया बांग्लादेश के बीच में आयोजित किया गया था। बांग्लादेश का जो जयहोर मिलिट्री स्टेशन है, जयहोर जैशोर मिलिट्री स्टेशन है, वहां पर बांग्लादेश के जसोर मिलिट्री स्टेशन पर इंडिया बांग्लादेश के बीच में एक मिलिट्री ट्रेनिंग एक्सरसाइज रही थी। उस एक्सरसाइज का नाम क्या है? संप्रति एक्स। संप्रति एक्स मतलब यहां पर संप्रति का दसवां संस्करण। ओके, संप्रति बोंगो सागर दो एक्सरसाइज होती है बांग्लादेश के साथ। तो संप्रति जो रही थी वो अभी बांग्लादेश के जैसोर मिलिट्री स्टेशन पर आयोजित की गई थी, इसका दसवां संस्करण रहा था।
In French Open tennis tournament Spain के जो राफेल नडाल हैं, इन्होंने फोर्टीन्थ सिंगल टाइटल अपने नाम कर लिया था by defeating Casper Ruud of Norway. Norway के कैस्पर रुड को हराकर राफेल नडाल ने स्पेन के फोर्टीन्थ सिंगल्स टाइटल जीता है। ओके, सवाल यहां पर यह कि इनका कुल मिलाकर कौन सा ग्रैंड स्लैम रहा था? ये इनका दोस्त बाईसवां ग्रैंड स्लैम रहा था, ट्वेंटी सेकेंड ग्रैंड स्लैम रहा था। इंडिया ने अभी दस परसेंट का एथेनॉल ब्लेंडिंग का टारगेट अचीव कर लिया। पांच महीने पहले, नवंबर दो हज़ार बाईस टारगेट था, पांच महीने पहले ही इन्होंने दस परसेंट एथेनॉल ब्लेंडिंग को टारगेट को अचीव कर लिया। अब सवाल यहां पर यह है कि दो हज़ार पच्चीस से छब्बीस तक, पहले टारगेट दो हज़ार तीस तक का था, इसको एडवांस कर दिया गया दो हज़ार पच्चीस छब्बीस ले, दो हज़ार पच्चीस छब्बीस तक एथेनॉल ब्लेंडिंग का टारगेट कितना है? पेट्रोल में एथेनॉल को ब्लेंडिंग मतलब होता है मिलाना, ठीक है, तो पेट्रोल को एथ, एथ, मतलब पेट्रोल में एथेनॉल को मिलाना है मेरे भाई। ओके, तो उसका जो टारगेट है एथेनॉल ब्लेंडिंग का वो बीस परसेंट का दो हज़ार पच्चीस से छब्बीस तक का है। ओके, जो वीमेन सिंगल टाइटल रहा है world number one tennis player Iga Swiatek के द्वारा जीता गया था, यूएस की जो कोको गॉफ है इनको हराया था इन्होंने, ठीक है, फाइन। यहां पर सवाल है कि ईगा स्वेटेक किस देश से है? फ्रेंच ओपन का वीमेन सिंगल का टाइटल किसके द्वारा जीता गया है? कोको गॉफ को हराकर, तो ईगा स्वेटेक के द्वारा जीता गया। सवाल Iga Swiatek is from which country? भाई ये पोलैंड से, कहां से? पोलैंड से। Done. Next, who is MD and CEO of Union Bank of India? Union Bank of India के एमडी एंड सीईओ कौन है? तो बेटा इनका नाम है A Mani Mekalai. Okay, A Mani Mekalai. Who has been appointed MD and CEO of Punjab and Sind Bank? Punjab and Sind Bank के एमडी एंड सीईओ कौन बनाए गए हैं? तो ये बनाया गया Swaroop Kumar Saha, Swaroop Kumar Saha, Swaroop Kumar Saha. I hope clear होगा। यूनाइटेड नेशन ने अभी जो रिपब्लिक ऑफ तुर्की है, टर्की है, उसका नाम टर्की से तुर्की कर दिया है। सवाल यह कि what is the currency of Turkey? Turkey की मुद्रा क्या है? टर्की का नाम बदल के तुर्की हो गया है, तो तुर्की की मुद्रा क्या है? तुर्की की मुद्रा बेटा यहां पर है लीरा, ठीक है, लीरा। यहां पर देशों के नाम ही लिखे रखे हैं। Tanzania capital Dodoma, currency shilling, Thailand capital Bangkok, currency baht, Togo capital Lome, currency lempira, इसको जरा देखना, ठीक है। Turkmenistan capital Ashgabat, Ashgabat currency manat, और टर्की कैपिटल अंकारा। मतलब ये चार देश की तो क्लियर है। तंजानिया की कैपिटल है डोडोमा, करेंसी शिलिंग चलती है। थाईलैंड कैपिटल बैंकॉक है, करेंसी भाट चलती है। तुर्कमेनिस्तान कैपिटल एशगबत है, करेंसी मनत है। Turkey capital Ankara, currency lira. Okay, lira. Togo की बता सकते हैं, टोगो की क्या है? टोगो की देखनी पड़ेगी मेरे को, टोगो भूल गया हूं मैं इसका, या तो इसकी कैपिटल लोम है, करेंसी लेम्पीरा है, कंफर्म नहीं है, let me check. Togo capital तो लोम ही दिखा रहा है बेटा। Togo, Togo, Togo capital is Lome, करेंसी फ्रैंक है, ठीक है, करेंसी की फ्रैंक है, फ्रैंक, इसको लिख लेना, ठीक है, फ्रैंक, फाइन। नेक्स्ट आगे, who has been appointed brand ambassador of Chennai based Garuda Garuda aerospace के ब्रांड एम्बेसडर कौन बनाए गए? गरुड़ एरोस्पेस के ब्रांड एम्बेसडर बने Mahendra Singh Dhoni, M S Dhoni, okay. Garuda aerospace के जो ब्रांड एम्बेसडर बने महेंद्र सिंह धोनी। तो ये रहे चौवन सवाल बेटा, पिचहत्तर है, इसके इक्कीस सवाल, इक्कीस से ज़्यादा ही सवाल आपको पीडीएफ में मिल जाएंगे। बाकी मैं इन इक्कीस सवालों का रिवीजन आपको कल मॉर्निंग सेवन एम सेशन में जरूर कराऊंगा, ओके। बाकी दोस्तों आप लोगों से गुजारिश रहेगी, आज डबल वैलिडिटी का लास्ट डे है, जाकर एनरोल करा लीजिएगा। एक बात को समझना, बहुत सारे लोग ना यहाँ पर बहुत सारी चीज़ हंसी में टाल देते हैं, बार बार एक ही चीज़ का डिस्कशन कर रहे हैं। फाइनेंशियल अवेयरनेस की क्लासेस यूट्यूब पे अवेलेबल नहीं है, ओके। आप अगर ढूंढते भी हैं आपको बहुत फैकल्टीज़ की बहुत क्लासेस भी मिलेंगी, बहुत सारी चीज़ें अपडेटेड नहीं मिलेंगी भाई। This is a bitter truth, आपको समझना पड़ेगा। ये हर कोई मेरे दोस्त आपको एक बैच में प्रोवाइड करता है, क्योंकि वहां पर लेवल बहुत अच्छा होता है, ओके। लेवल अच्छे के मतलब है कि भाई आपको वहां पर पेशेंस की जरूरत होती है, दो दो घंटे एक टॉपिक पर चर्चा की जा रही है तो उसके लिए पेशेंस जरूरी है। इसलिए ये सेशन मैंने अलग से डिजाइन किया है और इसमें आपको फाइनेंशियल अवेयरनेस की क्लासेस वॉरियर 3.0 में दे रहा हूं मैं। वॉरियर प्रो में मैं आपको ये तीन बैचेस दे रहा हूं, एक स्टैटिक जी के आपको मिलेगा आगे। Warrior 3.0 it is a financial awareness batch, okay. ये फाइनेंशियल अवेयरनेस का बैच है, इसमें कंप्लीट क्लासेस मिल रही है फाइनेंशियल अवेयरनेस की। दस बजे से सुबह साढ़े ग्यारह बजे तक इसकी क्लास होती है, टेन टू इलेवन थर्टी, और ये कंप्लीट बैच है फॉर फाइनेंशियल अवेयरनेस। अब आप सिर्फ इस बैच में एडमिशन लेंगे तो फिर Current Affairs का मिस करेंगे, इसलिए मैंने एक वॉरियर प्रो कॉम्बो बना दिया पूरा कंप्लीट बैच, जिसमें आपको Current Affairs MCQs भी मिलते हैं, Current Affairs पूरा कंप्लीट भी मिलेगा आपको, live current affairs okay recorded mode में भी मिलेगा अगर आप लाइव क्लासेस मिस कर दोगे, और फाइनेंशियल अवेयरनेस भी मिल रहा है। हर एक सेशन की लाइव क्लास होगी, रिकॉर्डिंग भी मिलेगी, पीडीएफ भी आपको अवेलेबल कराई जा रही है, ठीक है, क्लियर है, ठीक है भाई। It is it is also part of bank Mahapack plus, bank Mahapack Adda का महापैक, ये सभी का पार्ट है मेरे दोस्त। ये बैंक महापैक का भी पार्ट है, बैंक महापैक प्लस का भी पार्ट है और अड्डा के महापैक का भी पार्ट है। अड्डा का महापैक बेसिकली बैंक महापैक और एसएससी महापैक, जो एसएससी और बैंक दोनों की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए अड्डा का महापैक है, ओके। बैंक के लिए जो बिल्कुल बिगिनर है, जो बिल्कुल शून्य से शुरुआत करना चाहते हैं, उनके लिए फाउंडेशन बैचेस हमारे इस बैंक महापैक में आपको मिल रहे हैं। अलग से फाउंडेशन बैच में एनरोल कराएंगे, इससे बेहतर है। सिक्स मंथ वाला बैंक महापैक आपको आज एक्स्ट्रा सिक्स मंथ के साथ थ्री वन नाइन जीरो या थ्री वन सिक्स जीरो का पड़ रहा है आपको, जाकर इसमें थ्री वन नाइन जीरो का इसमें जाकर एनरोल कराइए, ओके। और बैंक महापैक जो चौबीस महीने वाला थ्री नाइन सिक्स जीरो का, तो आज रात बारह बजे तक है बेटा, Y one six eight code use करेगा। जिनको प्रिंटेड बुक्स चाहिए वो कोड यूज कर सकते हैं, Y one six eight S code, okay. चलिए bye bye, take care, Radhe Radhe दोस्तों।